हमें कोई aadat kyun padti hai? क्या आपने कभी सोचा है कि आप जिस चीज के लिए हैबिचुअल हैं वो आदत आखिर आपको कहां से आई है? हमारी हर आदत, हमारे हर अनुभव, every experience we go through over and over, हमारे अंदर से, हमारे भीतर एक जरूरत है उसकी, हम उस चीज के मोहताज हैं। There is a need within us for it. और वो जरूरत किसी बिलीफ, कोई विश्वास या भरोसा है हमें उस आदत पर। जैसे कि काम कम है या थक गए हो तो सिगरेट पी लो, खाली बैठे हो तो चाय पी लो, नींद आ रही है तो कॉफी पी लो, शाम हो गई है तो बोतल खोल लो, टाइम पास हो जाएगा, शराब पीकर ही मजा आता है। ये कुछ धारणाएं, कुछ बिलीफ्स हैं हमारे, और ऐसे ही कुछ बिलीफ से हमें किसी चीज की आदत पड़ जाती है। हाथ सूंघने की, नाखून खाने की, और पता नहीं कितनी ही सौ आदतें हैं। पता नहीं क्या है हमारे अंदर जिसको फैट की जरूरत है, खराब रिलेशनशिप की जरूरत है, असफल होने की, गुस्सा होने की, गरीब रहने की, गाली देने की। पूछो अपने आप से उस आदत की जरूरत क्यों है। उस आदत के पीछे कुछ छुपा हुआ है जो बार-बार उसको करने के लिए आपको प्रेरित कर रहा है। हम बार-बार बोलते हैं कि मैं ये दोबारा नहीं करूंगा, इसको छोड़ दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं कर पाते। और फिर हम अपने आप पर गुस्सा होकर बोलते हैं कि हमारे अंदर will power नहीं है, इच्छा शक्ति नहीं है, कोई डिसिप्लिन नहीं है, अनुशासन नहीं है, you are just weak, मैं बहुत कमजोर हूं, लेकिन इन सबसे कोई फायदा नहीं है। ये शब्द उस अपराध, उस आदत, उस गिल्ट को और बढ़ाते हैं। Whatever we are trying to release in our lives is just a symptom, an outer effect. हम अपनी जिंदगी में जिस भी चीज से मुक्ति पाना चाहते हैं या त्याग करना चाहते हैं, वह सिर्फ एक लक्षण है, एक बाहरी प्रभाव का। वह लक्षण किसी और चीज की वजह से है। कारण को भंग किए बिना कार्य को समाप्त करने की कोशिश करना बेकार है। मतलब किसी आदत को सिर्फ यह कहकर खत्म नहीं किया जा सकता जैसे कि मैं कल से ये नहीं करूंगा, वो नहीं करूंगा। सबसे पहले उस कारण, उस रीजन को खत्म करो जिसकी वजह से वो आदत पड़ी है। उस जरूरत को खत्म करो जिसकी वजह से वह आदत पड़ी है। जैसे कि सिगरेट, जैसे ही आपका सिगरेट पीने का मन करे, पूछो अपने आप से कि इसकी जरूरत क्यों है, क्या होगा पीकर, ऐसा क्या मिलेगा, मुझे इसकी जरूरत क्यों है, और उस जरूरत पर काम करो। आदत अपने आप ठीक हो जाएगी। और उस जरूरत को छोड़ने के लिए आपको बोलना है, I am ready to release the need for resistance. मैं उस जरूरत, उस प्रतिरोध की आवश्यकता को छोड़ने के लिए तैयार हूं। उस सर दर्द को, उस कब्ज को, उस ज्यादा वजन को, उस पैसे की कमी को, और कोई भी जरूरत जिसको आप छोड़ना चाहते हो उसके लिए बोलो, I am willing to release the need for. मैं तैयार हूं उस जरूरत को छोड़ने के लिए। कहीं और दिमाग लगाओ। एक साइंटिफिक बात बताता हूं, कोई भी आदत को छोड़ना हो उसका एक ही सॉल्यूशन है, एक्सरसाइज, व्यायाम, सिगरेट की तलब हो तो 10 पुशअप मार लो। शाम को शराब की जरूरत पड़े तो जिम चले जाओ या वॉक पर चले जाओ। उस जरूरत को अवॉइड करो, उस जरूरत को नजरअंदाज करो। जब तक इस जरूरत को ओवर पावर या इस जरूरत को नहीं जीत पाओगे तब तक उस आदत को नहीं छोड़ सकते। Be gentle and patient with yourself as you untangled your own mental knots. धैर्य और शांति से काम लें, क्योंकि आप अपने दिमाग से खेल रहे होंगे उस समय, उस आदत को छोड़ते समय। किसी की मदद लेना चाहो तो बहुत अच्छा है। और सबसे जरूरी, अपने आप से प्यार करें उस जरूरत को छोड़ने के समय। Love yourself in the process. आपकी इच्छा शक्ति, आपकी विलिंगनेस, वो सबसे जरूरी चीज है उस जरूरत को छोड़ने के लिए। This is the secret. हमारे कुछ ओल्ड पैटर्न्स, कुछ विचार हैं जिनकी वजह से हमें वो आदत पड़ी है। उन विचारों, उन एग्जाम्पल्स और बिलीफ्स को ही ब्रेक करना है और नए विचार, नए पैटर्न, नए बिलीफ्स बनाने हैं और देखना उन नए विचार और बिलीफ से आप उस आदत को छोड़ देंगे। Every outer effect is the natural expression of an inner thought pattern. प्रत्येक बाहरी प्रभाव एक आंतरिक विचार, आपकी सोच की प्राकृतिक अभिव्यक्ति है। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब MIND ACT.